नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके साथ साक्षिर अब देख रही है नेक्स नाइंग लाइफ रियालीची शो बिग बॉस सीजन 14 की कंटेस्टन रही अभिनेद्री और बीजेपी नेता सुनाली फुगाट का हाल ही में नधन हो गया है सुनाली गोवा में टूर के दोरान दलका दोरा पढ़ने से अचानक दुनिया को छोड़ गई टीव इंडस्ट्री में उनके साथी कंटेस्टन रहे राहुल व्याद वेदे ने सुनाली के नधन पर दुख जाहर किया राहुल बिग बॉस हाउस में सुनाली के साथी थे ऐसे में उन्होंने सुनाली के साथ लंबा वक्त भी बिताया था राहुल दिवंगत अभी ने इत्री को मा के समान मानते थे मीडिया के साथ राहुल ने सुनाली से जोड़ी कुछ पुरानी यादे भी शेयर की कहा कि वह अचानक से इस खबर को सुनकर गहरे दुख में पौच गई वह समझ नहीं पाई कि कैसे रियाक्ट करे सिंगर ने कहा सुनाली से उनकी कुछ अच्छी यादे जोड़ी है सुनाली जी मेरे लिए बड़ी बेहन की तरह थी वह मेरे शादी में भी शामिल होने आई थी और हाल ही मेजब फ्रेंशिप डे था पर मेरा गाना रिलीस हुआ था सुनाली जी बहुत प्यार करने वाली इंसान थी बिग बॉस की कंडिस्टेन नहीं रही अर्शी खान ने भी सुनाली के निधन के बाद कई यादे शेयर की थी अर्शी ने कहा सुनाली फुगाट उन्हें अपनी बेटी जैसे मानती थी बिग बॉस में वहें मेरे बाल बनाती थी और मैं उन्हीं के साथ सोती थी वह कहती थी तो उम्र में बड़ी है लेकिन मैं मेरी बेटी ये शोदरा जैसी बिग बॉस में अर्शी और सुनाली का काफी जगड़ा हुआ था ऐसे में शोग के बाद अर्शी ने उनसे माफी भी मांगी थी सुनाली के निदन के बाद बहुत से टीवी सिलेविटीज ने शोग जता था टीवी ए स्टार्स जैसमीन भासीन पवित्रा पुनिया अली गोनी समेट कई टीवी सिलेविटीज ने सुनाली के आत्मा के शांती की दुआ भी मांगी अज़े अब देट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले